श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।
आज से पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा की श्री shiv bhakti shiv mahapuran katha 16 नवंबर से 22 नवंबर तक new highway city GT road Kalyanpur Kanpur में शुरू हो चुकी है।
आज कथा का तीसरा दिन था। यदि आप aaj ki katha किसी कारणवश नहीं सुन पाए हैं तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। गुरुजी के द्वारा बताए गए उपाय और जानकारी आपके साथ आज इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ।
आज की कानपुर में चल रही कथा में पूज्य गुरुजी ने दो नए उपाय बताए हैं। पहला उपाय, जिसे चर्म रोग हो गया हो, चमड़ी सफेद पड़ गई हो या आंखों के आसपास काले घेरे हो रहे हों, तो सोमवार की अष्टमी के दिन लाल चंदन का लेपन पीपल के एक पत्ते पर करें। फिर उस चंदन के सूखने पर उस चंदन को वापस निकाल लें और फिर उसी चंदन से शिव मंदिर जाएं लेकर और उसी चंदन से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए शिवलिंग पर त्रिपुट बनाएं और शिवजी का लेपन करें और फिर शिवलिंग पर से उस लाल चंदन को वापस निकालकर किसी बर्तन में या किसी डिब्बी में ले लें। अब उस चंदन को सात दिन तक रोज अपने रोग पर, यानी यदि आपकी सफ़ेद चमड़ी है तो आप उस सफ़ेद पड़ी हुई चमड़ी पर थोड़ा-थोड़ा चंदन लगाएं। यदि आपके आंखों के आसपास काले घेरे हो रहे हैं तो अपने आंखों के आसपास काले घेरों पर लगाएं। जो भी आपका रोग है उस पर थोड़ा-थोड़ा उसमें से रोज़ चंदन सात दिन तक आपको लगाना है। आपकी काया का रोग जल्दी ही समाप्त हो जाएगा। दूसरा उपाय, जब विषम परिस्थिति चल रही हो, आप सब कुछ करके देख लिए हैं, पशुपति व्रत कर लिए हैं, सारे उपाय करके देख लिए हैं, लेकिन फिर भी आपका काम नहीं हो रहा है या आपकी तकलीफ और दुख कष्ट खत्म नहीं हो रहे हैं, तो सात लोटे जल और एक बेलपत्र लेकर शिव मंदिर जाएं। अब बेलपत्र सबसे पहले अशोक सुंदरी वाले स्थान पर रखें। आपको डंडी का मुख जहां से पानी गिरता है शिवलिंग में उधर रखना है। उसके बाद थोड़ी देर रखने के बाद उस बेलपत्र को वापस उठा लें। उसके बाद उस बेलपत्र को शिवलिंग पर समर्पित करें। जब आप बेलपत्र शिवलिंग पर समर्पित कर रहे हैं तब बेलपत्र की डंडी का मुख जिधर आप बैठे हों उसके विपरीत दिशा में होना चाहिए, यानी कि आप जहां बैठे हैं उस साइड आपको डंडी का मुख नहीं रखना है, जिस साइड आप बैठे हैं उसके दूसरी वाली साइड पे आपको डंडी का मुख रखना है। बेलपत्र चढ़ाने के बाद उस बेलपत्र के ऊपर सात लोटे जल श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए चढ़ा दीजिए।
ध्यान रखें, ये सात लोटे जल आपके घर के होना चाहिए, आप मंदिर के नहीं चढ़ा सकते हैं। आपको अपने घर से अपने साथ लेकर जाना होगा। लोटे जल चढ़ाने के बाद उस बेलपत्र को उठाकर अपने साथ अपने घर लेकर आ जाएं। उसके बाद उस बेलपत्र को ग्यारह या इक्कीस दिन तक अपने घर पर रखें। उसके बाद उस बेलपत्र का विसर्जन कर दें। ये उपाय आप किसी भी दिन और किसी भी समय पर कर सकते हैं। ये उपाय करने के बाद बाबा आपके सारे कष्ट हर लेंगे, सारी तकलीफ हर लेंगे। aaj ki katha पहली जानकारी जो गुरुजी ने दी है, हमारी कीमत पड़ोसी के पास जाकर बैठने से, बात करने से या फिर परिवार के अन्य सदस्यों या परिवार के अन्य लोगों के पास जाकर बैठने से नहीं बढ़ती है। लेकिन जब हम शिव महापुराण कथा में पांडाल में जाकर बैठते हैं तो हमारी कीमत भोलेनाथ की नज़रों में ज़रूर बढ़ जाती है। दूसरी जानकारी, गुरुजी ने देश की बेटियों से कहा है, यदि ड्रेस और एड्रेस सही है तो आप उन्नति की सीढ़ी अवश्य चढ़ेंगे। इसलिए अपनी ड्रेस और अपना एड्रेस आपको सही रखना चाहिए। तीसरी जानकारी, तीन का भाग हर इंसान को मिलता है। पहला संत का, दूसरा बेटी का और तीसरा गोमाता का। यदि आपके यहाँ किसी संत ने एक ग्लास पानी भी पिया है तो उसके भाग का धन आपको अवश्य मिलता है। यदि आपके घर बे, बहन बेटी आई है और आपने उसे कुछ न कुछ दिया है तो उसके भाग का भी आपको मिलता है। यदि गौ माता को आपने आपके द्वार से एक रोटी भी दी है तो उसके भी भाग का आपको मिलता है। चौथी जानकारी, यदि आपको कोई अच्छा नहीं लग रहा है तो आप उसे गलत ना बोले, अपशब्द ना बोले, क्योंकि जुबान से निकले गलत शब्द बंदूक की गोली के घाव से भी ज़्यादा अधिक घाव दे जाते हैं। इसलिए आप कभी भी किसी को गलत ना बोलें, आप केवल उससे थोड़ी दूरी बना लें। पांचवी जानकारी, यदि हम कितने ही अच्छे हैं लेकिन किसी एक की नज़र में यदि हम बुरे हैं तो हम कभी भी उसकी नज़र में अच्छे नहीं बन सकते। उसे हमारी अच्छाई में कुछ ना कुछ बुराई ज़रूर मिल जाती है। इसलिए उसकी नज़रों में अच्छा बनने की हमें कोई आवश्यकता नहीं होती है। छठी जानकारी, माँ को कभी अपने बच्चे की गलती पर उसका साथ नहीं देना चाहिए और ना ही उसकी तरफदारी करना चाहिए। उसकी गलती पर उसको डांट लगा देना चाहिए या फिर ज़रूरत लगे तो आप एक थप्पड़ भी उसे लगा सकती हैं क्योंकि आप माँ हैं। लेकिन उसके गलत में कभी उसका साथ ना दें, वरना वह गलत मार्ग पर चलते ही चला जाएगा। सातवीं जानकारी, यदि कोई यज्ञ हो रहा हो, कोई अनुष्ठान हो रहा हो, कोई धार्मिक कार्य हो रहा हो तो आपको उसमें दान देना चाहिए, सहयोग देना चाहिए, लेकिन उसमें कभी भी अड़चन नहीं लगाना चाहिए।
aaj ki katha में गुरुजी ने कुछ पत्र पढ़कर सुनाए। उसमें से पहला पत्र जिसमें लिखा था, मैं डॉक्टर हूँ, मैंने सागर की कथा में पांडाल में बैठकर कथा सुनी, उसके बाद कुबेरेश्वर धाम चले गए। मैंने कुबेरेश्वर धाम में बाबा से अपनी बेटी के एमबीबीएस में एडमिशन मांगा और अपने छोटे भाई के लिए जिला जज की पोस्ट मांगी थी। मेरी सभी इच्छाएं पूरी करी है बाबा ने। दूसरा पत्र जिसमें लिखा था, गुरुजी नारी का जीवन बहुत अधिक तकलीफ भरा होता है। मुझे अपने पेट में दोनों तरफ गठान हो चुकी थी। इससे पहले मैं दो बार ऑपरेशन भी करवा चुकी थी। इस बार फिर से डॉक्टर ने ऑपरेशन की बोल दिया, लेकिन मैं ऑपरेशन नहीं करवाना चाहती थी। सावन के महीने में मैंने आपकी कथा सुनी, उसके बाद मैंने रोज़ एक लोटा जल शिवजी को चढ़ाने लगी और बेलपत्र चढ़ाने लगी। बाबा से विनती करने लगी, बाबा मुझे बहुत तकलीफ हो रही है, बहुत दर्द हो रहा है, मुझसे दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा, सहन नहीं हो रहा, आप मेरी तकलीफ कम कर दो। और वहीं मंदिर में मुझे रोना आ जाता था और बाबा से कहा मैं ऑपरेशन नहीं करवाना चाहती। फिर जल झेल कर लाती और चढ़ी हुई बेलपत्र भोलेनाथ से औषधि मांगकर लेकर आती, जल पीती और बेलपत्र का प्रसाद खाती। गुरुजी मेरी दोनों गिठानें गल चुकी है, अब मुझे कोई गिठान नहीं है। तीसरा पत्र, गुरुजी मैं पहले मंदिर नहीं जाता था, मैंने रेलवे इंजीनियर की एग्ज़ाम दी थी, सारे टेस्ट पास हो गए थे लेकिन ज्वाइनिंग लेटर नहीं आया था। मैं वो टेंशन में था। फिर मैंने ऐसे ही बैठे-बैठे एक दिन आपकी कथा सुनी, उसमें आपने एक लोटा जल हर समस्या का हल कहा था। बस फिर से मैं ए, उसके बाद से मैं एक लोटा जल रोज शिवजी को चढ़ाने लगा और उनसे विनती करने लगा और छः महीने में मेरा ज्वाइनिंग लेटर आ गया। आज मैं रेलवे में इंजीनियर की पोस्ट पर हूँ। तो ये थी aaj ki katha की कुछ विशेष जानकारियाँ और जो उपाय गुरुजी के द्वारा बताए गए थे वो। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त और परिवार वालों के साथ शेयर करें ताकि वे भी इस जानकारी का लाभ उठा सकें। साथ ही कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। बाबा की आप सब पर कृपा बनी रहे। बाबा सबकी मनोकामना पूरी करें।